C I E T N C E R T presents Trilingual Dictionary. History.
Trilingual Dictionary of History for Schools. इतिहास। विद्यालयों के लिए त्रिभाषी शब्दकोश।
तारीख की लुगत स्कूलों के लिए सहलसानी।
Letter E. Index. Word and page number. Empire.
Page 47
Endogamy.
page 47
Enlightenment movement.
page 47
Epigraphy.
page 47
Equites.
page 47
Estates General.
page 48
Ethnicity.
page 48
Ethnography.
page 48
Excavation.
page 49
Exogamy.
page 49
Now let's move to the Dictionary of History, page 47. E. Empire. It is a political formation comprising a vast stretch of geographical territory. It may be heterogeneous in terms of resident ethnic groups, languages spoken, cultural practices, as also the level of economic development. It was ruled from one central location either by a single ruler or an oligarchic group. The very vastness and heterogeneity of the empire contributed to its general instability. Empires generally tended to be despotic in nature. साम्राज्य ये एक राजनीतिक संरचना है जिसके अंतर्गत एक विशाल भौगोलिक क्षेत्र आता है। इसके निवासियों की नस्लें, जातियाँ, भाषाएँ, सांस्कृतिक रीति रिवाज, यहाँ तक कि आर्थिक विकास का स्तर भी भिन्न भिन्न किस्म का हो सकता है। ऐसे साम्राज्य का शासन एक केंद्रीय स्थान से एक अकेले शासक अथवा अल्पतंत्रीय समूह द्वारा किया जाता था। साम्राज्य की ये विशालता और बहुविविधता ही उसकी सामान्य अस्थिरता का कारण बनती थी। साम्राज्य अधिकतर स्वेच्छाचारी किस्म के होते थे।
सल्तनत ये एक सियासी तश्कील है जिसके तहत जोग्राफियाई अल्हाज से वसी व अरीद इलाके होते हैं। यहाँ रिहायशी पजीर लोगों की नस्लें, ज़बानें, तहज़ीबी रसूमात और इक़्तिसादी तरक्की के मेयार भी मुख्तलिफ़ अल्लू हो सकते हैं।
इस किस्म की सल्तनत पर किसी मरकज़ी मकाम से एक हाकिम या चंद साहब इक़्तिदार गिरोह हुकूमत करते थे। सल्तनत का वसी और गैर मुतजन्नस होना ही दरअसल इसकी अमूमी नापायदार का बाइस होता था। सल्तनतें अपनी नौइयत के अल्हाज से बिलउमूम मुतलक़ुल इनान होती हैं।
Endogamy. This term refers to the practice of marriage within a group. It could be a kin group, caste, or a group living in the same locality. Marriage outside the group is called exogamy. See also exogamy. अंतर्विवाह अपने समूह विशेष के भीतर विवाह करने की प्रथा को अंतर्विवाह कहा जाता है। ये एक स्वजन समूह, जाति या फिर एक स्थान पर बसने वाले लोगों का समूह हो सकता है। अपने समूह से बाहर विवाह करने को बहिर्विवाह कहा जाता है। बहिर्विवाह भी देखें।
दाखिली ज़ौजियत। इस इस्तिलाह से मुराद ऐसा रिवाज है जिसमें शादियाँ सिर्फ़ ख़ानदान के अंदर ही की जाती थीं। ये रिश्तेदारों, ज़ात या एक ही इलाके में आबाद लोगों का गिरोह हो सकता था। इस गिरोह से बाहर शादी करने को ख़ारिजी ज़ौजियत कहा जाता था। मज़ीद देखें ख़ारिजी ज़ौजियत।
Enlightenment movement. The term refers to the philosophical intellectual movement that captured the imagination of Europe during the late 17th and 18th centuries. The objective of this movement was to reform society by replacing superstitious beliefs and ignorance with reason and scientific thinking. This era of revolutionary ideas is also known as the Age of Reason or the Age of Enlightenment. The most well-known philosophers of this movement were Baruch Spinoza, John Locke, Isaac Newton, Immanuel Kant and Voltaire. Gyanodaya आंदोलन। इस शब्द का तात्पर्य एक ऐसे दार्शनिक एवं बौद्धिक आंदोलन से है जिसने सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी में यूरोप के चिंतन मनन को प्रभावित किया। इस आंदोलन का उद्देश्य लोगों के मन में व्याप्त अंधविश्वासों और अज्ञानता के स्थान पर तर्क और वैज्ञानिक चिंतन को स्थापित करके समाज को सुधारना था। क्रांतिकारी विचारों वाले इस युग को तर्क का युग अथवा ज्ञानोदय युग भी कहा जाता है। इस आंदोलन के सुप्रसिद्ध दार्शनिक थे Baruch Spinoza, John Locke, Isaac Newton, Immanuel Kant और वॉल्टेयर।
तहरीक रोशन ख़याली। इस इस्तिलाह से मुराद वो फ़िक्री व फ़लसफ़ियाना तहरीक है जिसने सत्रहवीं सदी के अवाखिर और अठारहवीं सदी के दरमियान यूरोप के तख़ील को अपनी गिरफ्त में ले लिया। इस तहरीक का मकसद जहालत व तोहमात ख़त्म करके मुंतकी और साइंसी तर्ज़ फ़िक्र के ज़रिए समाज की इसलाह करना था। इनकलाबी फ़िक्र का दौर अहद ताक़ुल या अहद रोशन ख़याली के नाम से भी जाना जाता है। इस तहरीक के मशहूर तरीन फ़लसफ़ियों में Baruch Spinoza, John Locke, Isaac Newton, Immanuel Kant और वॉल्टेयर हैं।
Epigraphy Epigraphy is the study of inscriptions. It includes deciphering the text of inscriptions and analyzing the information they contain. It also includes paleography, the study of ancient writing. See also inscriptions. अभिलेख शास्त्र अभिलेखों के अध्ययन को अभिलेख शास्त्र कहा जाता है। इस विद्या में अभिलेखों की विषय वस्तु को पहचानना तथा उसे पढ़ना और उसमें प्रस्तुत जानकारी का विश्लेषण करना शामिल है। इसमें पुरालिपि शास्त्र यानी प्राचीन लेखन का अध्ययन भी शामिल है। अभिलेख भी देखें।
मुतालाए किताबात। कुतुबों के मुताले को Epigraphy कहा जाता है। इसमें कुतुबों के मतून को समझना और इनमें दर्ज मालूमात का तंजिया करना शामिल है। इसमें कुतुबा ख़वानी यानी कदीम तर्ज तहरीर का मुताला भी शामिल है। मज़ीद देखें कुतुबें।
Equites. The term is derived from the Latin word equus, meaning horse. They were Roman knights riding horses. They were the second most powerful and wealthy group in the Roman Empire. Like senators, most knights were landowners, but unlike them, many of them were ship owners, traders, and bankers, and involved in business activities. Towards the end of the empire, around 4th century CE, the senators and equites were merged to form an expanded aristocracy. They mostly belonged to the Italian families, although a substantial number of them were also of African and Eastern origin.
Page 48.
Equite अंग्रेजी का इक्वाइट शब्द लैटिन भाषा के इकस शब्द से बना है, जिसका अर्थ है घोड़ा। वे अश्वारोही रोमन नाइट अर्थात योद्धा होते थे। वो रोमन साम्राज्य में दूसरा सबसे अधिक शक्तिशाली और धनवान समूह था। सेनेटरों की तरह अधिकांश नाइट जमीन के मालिक होते थे, लेकिन उनमें से बहुत से इक्वाइट जहाजों के मालिक, व्यापारी और बैंकर भी होते थे, जो व्यावसायिक गतिविधियों में संलग्न रहते थे।
रोमन साम्राज्य के आखिरी वर्षों, यानी ईसा की चौथी शताब्दी के आसपास, सेनेटरों और इक्वाइटों को मिलाकर एक विस्तारित अभिजात वर्ग बना दिया गया था। इस वर्ग में अधिकांश लोग इतालवी परिवारों के थे। तथापि अफ्रीकी और पूर्वी मूल के लोगों की संख्या भी काफ़ी अधिक थी।
Equites यानी शहसवार। ये इस्तिलाह लातनी लफ्ज़ एक्वस से माखूज़ है, जिसके मायने घोड़ा है। यहाँ इशारा उस रोमी घोड़सवार दस्ता के अरकान यानी नाइट्स की जानिब है, जो रोमी सल्तनत का दूसरा सबसे ताकतवर और दौलतमंद तबका था। मजलिस अमायद के अराकीन की तरह अक्सर शह सवार भी ज़मीन के मालिक होते थे। ताहम अराकीन मजलिस अमायद के बरक्स इनमें बहुत से शहसवार जहाज़ों के मालिक, ताजिर और साहूकार भी थे जो तिजारती सरगर्मियों में मसरूफ़ रहते थे। तकरीबन चौथी सदी ईस्वी में रोमी सल्तनत के ख़ात्मे के करीब तौसीशुदा इशराफिया के क़याम के लिए शहसवार और मजलिस अमायद के अराकीन एक दूसरे में ज़म हो गए। इनमें ज़्यादातर का ताल्लुक इतालवी ख़ानदान से था, गरचे अफ्रीकी व मशरकी नस्लात लोगों की भी अच्छी खासी तादाद थी।
Estates General. In pre-revolutionary France, the Estates General, that is, the French national legislature, comprised three estates, namely the clergy, the nobility, and the rest of the people. It first met in 1302, and its purpose was to advise and support the king. By 16th century, it came to be summoned by the king only in times of crisis. After 1614, it was not called for a long time until popular demand forced the king, Louis XVI of the Bourbon dynasty, to summon it in 1789. However, the Estates General was not allowed to meet as the king refused to accept the demand of the Third Estate, which urged all the three estates to meet together. It led to the beginning of the French Revolution. Estates General. क्रांति से पहले के फ्रांस में एस्टेट्स जनरल यानी फ्रांस का राष्ट्रीय विधानमंडल तीन एस्टेट अर्थात पादरी वर्ग, कुलीन वर्ग और शेष साधारण लोगों से मिलकर बना था। इसकी पहली बैठक 1302 में हुई और इसका उद्देश्य सम्राट को सलाह और समर्थन देना था।
सोलहवीं शताब्दी तक सम्राट द्वारा इसे केवल संकट के समय ही बुलाया जाने लगा। 1614 के बाद इसे लंबे समय तक नहीं बुलाया गया, परंतु सत्रह में जनता की मांग पर बुर्बन वंशीय सम्राट लुई सोलहवें को इसकी बैठक बुलानी पड़ी। किंतु एस्टेट्स जनरल की बैठक संभव नहीं हो सकी, क्योंकि सम्राट ने जनता के तीसरे वर्ग द्वारा की गई इस मांग को मानने से इनकार कर दिया कि सभी वर्गों की बैठक एक साथ हो। इसके परिणाम स्वरूप फ्रांसीसी क्रांति का जन्म हुआ।
स्टेट्स जनरल, इनकलाब फ्रांस से कबल स्टेट्स जनरल यानी फ्रांसीसी मजलिस इंसाज तीन तबकों यानी पादरी, आमरा और अवामुन्नास पर मुश्तमिल थी। इसकी पहली नशिस्त 1302 में हुई, जिसका मकसद बादशाह को सलाह व मशवरा देना और हिमायत करना था। सोलहवीं सदी से बादशाह इसे सिर्फ़ बहरान की सूरत में तलब करता था। 1614 के बाद तवील अरसे तक इजलास तलब नहीं किया गया। यहाँ तक कि शदीद मुतालबात ने बर्बन ख़ानदान के बादशाह लुई शानज़दहम को सत्रह सौ नवासी में इजलास करने पर मजबूर कर दिया। ताहम स्टेट्स जनरल की नशिस्त की इजाज़त नहीं दी गई, इसलिए कि बादशाह ने तीसरे तबके के मुतालबे को कबूल करने से इनकार कर दिया कि तीनों तबकों की नशिस्त एक साथ हो, इसी से इनकलाब फ्रांस का आगाज़ हुआ।
Ethnicity. It refers to the identity of a group of people who are supposed to have common characteristics. Such an ethnic group is known for maintaining distinctive lifestyle, culture, and a sense of history which differentiate it from other. In democratic societies, political mobilization based on such identities leads to increasing challenge to the political systems. नृजातीयता ये शब्द एक जैसे जनसमूह की पहचान का द्योतक है, जो समान विशेषताओं वाले समझे जाते हैं। ये नृजातीय समूह अपनी एक विशिष्ट जीवन शैली, संस्कृति और इतिहास की समझ के लिए जाने जाते हैं, जो उन्हें दूसरों से अलग दर्शाती है। लोकतांत्रिक समाजों में इन पहचानों पर आधारित राजनीतिक ध्रुवीकरण के कारण राजनीतिक प्रणालियों के समक्ष आधिकारिक चुनौतियाँ उत्पन्न हो रही हैं।
नस्लियात, इससे मुराद ऐसे इंसानी गिरोह की शिनाख्त है जिनके बारे में ख्याल किया जाता है कि इनमें एक जैसी खसूसियात होती हैं। इस किस्म के नस्ली गिरोह अपने ख़ास तर्ज ज़िंदगी, तहज़ीब व सकाफ़त और शऊर तारीख़ को बरकरार रखने के लिए जाने जाते हैं, जो इन्हें एक दूसरे से मुमताज़ करते हैं। जमहूरी माशरों में इस तरह की शिनाख्तों पर मुबनी सियासी तहरीक सियासी निज़ाम के लिए चैलेंजों को मज़ीद बढ़ावा दे रहा है।
Ethnography.
Ethnography is the study of ethnic groups. It includes descriptive documentation and analysis of the modes of living, livelihood patterns, gender relations, ritual practices, political and social institutions, and such other aspects. नृजाति वर्णन इस विषय के अंतर्गत मानव जाति के भिन्न भिन्न समूहों का अध्ययन किया जाता है। इस अध्ययन में रहन सहन के तरीकों, आजीविका के साधनों, लैंगिक संबंधों, रीति रिवाजों, राजनैतिक और सामाजिक संस्थाओं तथा ऐसे ही अन्य पहलुओं का विस्तृत वर्णन और विश्लेषण शामिल होता है।
मुतालाए नस्लियात। मुतालाए नस्लियात का मतलब नस्ली गिरोहों का मुताला है। इसमें वजाहती दस्तावेज़ के साथ तर्ज ज़िंदगी, ज़राए माश, जिनसी ताल्लुकात, मजहबी मालूमात, सियासी व समाजी इदारों और इस तरह के दीगर पहलुओं का तफसीली बयान और तज्ज़िया शामिल होता है। Page 49।
Excavation. The term refers to the systematic uncovering of archaeological remains through the removal of soil. Archaeological excavations rely on careful mapping of the site, recording of the entire process of excavation, that is, digging, photographing, labeling, and preservation of archaeological finds or artifacts. Since excavation also involves possible destruction of evidence, sufficient care is taken to conduct such operations so that the information contained in the archaeological deposits are well recorded and preserved. उत्खनन विधिवत रूप से मिट्टी को हटाकर पुरातत्वीय अवशेषों को व्यवस्थित रूप से निकालने की क्रिया को उत्खनन कहा जाता है। पुरातत्वीय उत्खनन की सफलता नक्शे बनाना, खुदाई की संपूर्ण प्रक्रिया का अभिलेख तैयार करना, शिल्प कृतियों को संभाल कर रखना, उनका विवरण तैयार करना, फोटो लेना और उन पर लेबल लगाना जैसी अनेक क्रियाओं पर निर्भर करती है। चूँकि उत्खनन की प्रक्रिया के दौरान महत्वपूर्ण साक्ष्यों के नष्ट होने की संभावना भी बनी रहती है, इसलिए ऐसे कार्य संपन्न करते हुए पर्याप्त सावधानी बरती जाती है, जिससे कि पुरातत्वीय स्थलों पर उपलब्ध जानकारी को सुरक्षित रखा जा सके।
इस इस्तिलाह से मुराद बाज़ाब्ता मिट्टी हटाकर आसार कदीमा को ज़ाहिर करना है। मकामात आसार कदीमा की खुदाई में जगह की पैमाइश, खुदाई के तमाम तरीक़ों का अंदराज, तस्वीर कशी, लेबल लगाने और दरियाफ़्त शुदा अशिया मसनूआत की हिफाजत करने पर ख़ास तवज्जो दी जाती है। चूँकि खुदाई में सबूत के तलफ़ होने का भी इम्कान रहता है, इसलिए ये निहायत तवज्जो के साथ की जाती है ताकि आसार कदीमा से मुताल्लिक फ़राहम शुदा मालूमात को अच्छी तरह मुंदराज और महफूज किया जा सके।
Exogamy.
This refers to the practice of marriage outside one's own lineage or clan. See also Endogamy. बहिर्विवाह। अपनी वंश परंपरा या कुल से बाहर विवाह करने की प्रथा को बहिर्विवाह कहा जाता है। अंतर्विवाह भी देखें।
खारजी ज़ौजियत। अपने ख़ानदान या कबीले से बाहर शादी करने को खारजी ज़ौजियत कहा जाता है। मज़ीद देखें दाखिली ज़ौजियत।
Letter E of Triangular Dictionary of History for Schools ends here. Read by Suchitra Gupta.
And Mohammad Saad.
Trilingual Dictionary. You were just listening to this presentation. Project Coordination Rajesh Nimesh. Subject Coordination Dr. Shima Shukla Ojha. Project Advice Dr. Bharti Kaushik. Technical Coordination Batilang Lingdo. Assistance in Production Tanu Gupta. Framework Advice Ajit Horo. Production Coordination Vandana Arimardan. Produced and directed by Vimlesh Chaudhary. And this presentation is brought to you by CIET NCERT, New Delhi, India.